चिकन फिशिंग राइगड नाम के गौँ के पास एक नदी बहती थी गौँवालों को दूसरे गौँवालों जाने के लिए नौँ में नदी पार करके जाना पड़ता था उस गौँव में चिंतन नाम का एक चिकन शॉप वाला रहता था चिंतन हर रोज मुर्गियां खरिद कर नाव में लेकर आता था जैसे ही नाव नदी के बीच में पहुंचता कुछ बड़ी मश्लियां उच्छल कर आकर उन मुर्गियों को अपने मूँ में दबोच कर फिर से नदी में चली जाती चिंतन परेशान था कि वो क्या करे एक दिन चिंतन अपने पत्नी श्वेता से इस गौ में चिकन का धंदा करना एक दम बेकार है यहां मैं हर रोज लोगों को कम चिकन बेचता हूँ और ज्यादा तर चिकन तो वो मश्लियां खा जाती है यह मश्लियां भी बड़ी अजीब है जैसे ही उन तक मुर्गियों की सुगन पहुँचती है वो बकासुर की तरफ बदल कर मुर्गियों को जपट कर फिर से नदी में कूच जाती है मैंने मश्लियों को भी यह निगल जाती है इन मश्लियों के रहते अपना धंदा नहीं चलने वाला इसी लिए मैं सोचता हूँ कि हम दूसरे गाउं चले जाते हैं क्या बात कर रहे हो जी बस मश्लियों के डर से हम गाउं छोड़ कर चले जाएंगे अगर मेरे माईके वालों ने ये बात सुन ली तो आपको निकमा समझेंगे वैसे भी इस गाउं में मेरे बहुत सारे दोस्त हैं और इस गाउं का पानी भी मुझे रास आ गया है जरह देखो तो सही मेरी तवच्चा में कितनी चमक है मैं नहीं जानती कि आप क्या करोगे मैं ये गाउं छोड़ कर जाने वाली नहीं हूँ चिंतन ने अपना सर पकड़ लिया ये सब बातें उनके बेटे संजु ने सुन लिया एक दिन श्वेता एक बहुत बड़ी मचली को पकड़ कर घर ले आई अजी सुनो तो सही कहते हैं कि ये मचली बहुत ही अद्बुत है कहते हैं जब ये गेरी नीन में हो तब ही मच्छवारों के हाथ लगती है कहते हैं इसके बस एक ही कांटा है इसका स्वात भी एकदम मटन जैसा होता है मैंने इसे हजार रुपे में खरीदा है बस यूँ समझो कि अगले चार दिन तक हमारे घर में दावत ही दावत है चिंतन ने उस मशली को देखा अरे ये तो वही जंबू जात का मशली है यही तो वो मशली है जो हमारे मूर्गियों को निगल जाती है ये मशली हमारा दुश्मन है एक तो तुम इसे एक हजार रुपे में खरीद कर लाई हो उपर से इसकी प्रशंसा कर रही हो पहले इसे कर हैरान रह गए तब संजू के दिमाड में एक उपाई सूझा अगले दिन संजू ने अपने पिताजी से कुछ स्किनलेस मुर्गियां लिया इतनी मुर्गियों का तुम क्या करोगे बेटाम क्या तुमारे स्कूल में कोई पार्टी है जरा एक गंटा रुकिये पिताजी आपको सब पता चल जाएगा उन स्किनलेस मुर्गियों को संजू नदी के किनारे ले गया कुछ लकडियों को उसने कांटे लगाए फिर उन मुर्गियों को उन लकडियों से बांधा उसने एक लकडि उठाया और नदी के उपर रखा मुर्गी के सुगन से एक जम्बू जाद की मचली पानी के उपर उचली उचल कर उसने उस चिकन को अपने मुँ में लिया इस तरह उस लकडि में रखे कांटे में उसका मुँ भस गया संजू ने तुरंत उसे पानी से बाहर निकाला फिर उसने उस मचली को एक टोकरी में रखा इस तरह संजू ने उन मचली को पकड़ने के लिए चिकन के डंडे का इस्तिमाल करने लगा वो मश्लियां आकर उन कांटों में फसने लगी उन मश्लियों को संजू टोक्रियों में भरने लगा कुछ देर बाद संजू उन टोक्रियों को लेकर अपने पिताजी के चिकन के दुकान पर गया पिताजी कहते हैं ना कि कांटे को कांटे से निकालो ये कहावत आज सच हुई है मैंने अपनी मुर्गियों से इन मश्लियों को पकड़ा है आप इन मश्लियों को बेचिये हमें खुद पैसे मिलेंगे चिंतन अपने बेटे के सूजबूज देखकर हैरान हो गया इस तरह संजू हर रोज स्किनलस चिकन से बड़ी बड़ी मश्लियां पकड़ने लगा उन मश्लियों को मार्केट में बेच कर चिंतन खुब पैसे कमाने लगा मच्छवारे हैरान थे कि चिंतन उन मश्लियों को कैसे पकड़ रहा है और अपने सर खुजाने लगे यूँ चिंतन हर रोज अपने नौ में मुर्गियां लेकर आने लगा जब बीच नदी में मच्छयों उच्छल कर उन मुर्गियों को निगलने लगी तो चिंतन हस्ता था खाओ खाओ मज़े से खाओ कल इनी के जाल में तुम फसने वाले हो इस तरह चिंतन और उसके परिवार मुर्गियों की मदद से मचलियों का धंदा करते हुए आराम से जिंदगी गुजारने लगे चिंतन और श्वेता संजू का अभिनंदन करने लगे